हेलो एवरीवन तो गाइज़ आज मैं शेयर कर रही हूँ बहुत ही यम्मी सा lunch box. खाने में तो ये lunch box बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है, इसके साथ साथ ये बहुत ही ज़्यादा healthy भी है। बच्चों को खासकर कद्दू और लौकी जैसी सब्जियाँ बिल्कुल पसंद नहीं आती। बहुत सारे बच्चे होते हैं जिनको ये सब्जियाँ अच्छी नहीं लगती हैं। तो इस तरह से आप अगर उनके lunch box में ये सब्जियाँ ऐड करेंगे तो वो बहुत ही खुशी खुशी अपना टिफ़िन ख़त्म करके आएँगे। अभी फ़िलहाल जो मेरे पास सब्जियाँ पड़ी हुई थी, मैंने उन्हीं का यूज़ किया है। थोड़ी थोड़ी उनमें से सब्जियाँ मैंने ले ली हैं, जैसे कि थोड़ी सी लौकी ली है, थोड़ा सा इसमें से मैंने पम्पकिन ले लिया है, दो हरी मिर्च ली है और साथ में टमाटर और प्याज, इन सारी सब्जियों को चॉप कर लिया है। और यहाँ पे जो मैंने कद्दू और लौकी ली है, इनको मैंने कद्दूकस कर लिया है। बड़े बॉल में मैंने यहाँ पे एक कप सूजी ली है और इसके साथ ही जो सब्जियाँ अभी हमने काट के रखी हैं वो सारी इसमें मिला देंगे। तो यहाँ पे मैंने टमाटर, प्याज, हरी मिर्च, कद्दू और लौकी ये सारी सब्जियाँ मिलाने के बाद आधा कप दही डाल दिया है और टेस्ट के लिए इसमें डाल दी है थोड़ी सी काली मिर्च, नमक डाला है, थोड़ी लाल मिर्च डाल दी है और इनको अच्छे से मिक्स करेंगे। साथ में मैंने डाल दिया है थोड़ा सा पानी ताकि एक इसका अच्छे से बैटर बन जाए। टोटल एक कप पानी का यूज़ मैंने किया है इस बैटर को बनाने के लिए। यहाँ पे मैंने जो भी सब्जियाँ कद्दूकस करके डाली हैं, इनका बिल्कुल भी टेस्ट नहीं आने वाला है। आप कोई भी सब्जी इसमें डाल सकते हो जो बच्चों को पसंद नहीं हो, आप खिलाना चाहते हो तो आप कद्दूकस करके डाल सकते हैं। पंद्रह से बीस मिनट के लिए इस बैटर को रेस्ट पे रखना है। उसके बाद मैंने यहाँ पे नॉन स्टिक कढ़ाई ली है। थोड़ा सा उसमें ऑयल लगाया है, उसके बाद इस बैटर को फैला देंगे और अच्छी तरह से फैलाने के बाद इसको ढक देंगे। दो से तीन मिनट में ये एक साइड से अच्छे से पक जाएगा। लो फ्लेम पे इसको सेकेंगे ताकि जो सूजी है वो अच्छे से अंदर से पक जाए। तो ऐसे ही दूसरी साइड से भी मैंने थोड़ा सा ऑयल लगाया है और फिर इसको पका लिया है दो से तीन मिनट के लिए। अगर आपके पास नॉन स्टिक तवा नहीं है तो आप इस तरह से कढ़ाई में भी बना सकते हैं। कढ़ाई में भी बहुत ही इजीली बन जाता है। बच्चों के lunch box में रखने के लिए ये रेसिपी बहुत ही बेस्ट है क्योंकि ये फटाफट से बन जाती है और बहुत ही ज़्यादा healthy है। सुबह सुबह का टाइम इतनी जल्दी भागता है कि लगता है कुछ ऐसा टिफ़िन में रख दें कि जो जल्दी से बन जाए और साथ में वो healthy भी हो। तो ये रेसिपी बहुत ही ज़्यादा healthy है और फटाफट से बन जाती है और गारंटी से बच्चों को ये रेसिपी बहुत ही ज़्यादा पसंद आने वाली है। आप भी बच्चों के lunch box में ये रख सकते हैं और अपना रिव्यू मेरे साथ ज़रूर शेयर कीजिए कि आपके बच्चों को ये रेसिपी कैसी लगी। कढ़ाई की बजाय नॉन स्टिक पैन या फिर तवे पे अगर इसको बनाते हैं तो आप बड़े साइज़ के चीले भी आराम से बना सकते हैं। बस थोड़ा सा इसमें ऑयल लगाना है और दो से तीन मिनट के लिए पकाना है, जैसे हमने कढ़ाई में पकाया था। बहुत ही इजीली से ये कुक हो जाता है दो से तीन मिनट में। इसको आप सॉस, केचप या फिर दही के साथ बच्चों के lunch box में रख सकती हैं। तो मैंने यहाँ पे सॉस के साथ रख दिया है। और ऐसी ही healthy और टेस्टी रेसिपीज देखने के लिए चैनल को अभी से सब्सक्राइब करें। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर करें। मिलते हैं मेरी नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए okay, bye bye and take care.